हेलो एवरीवन तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम आपको कुर्ते में कॉलर लगाना बताएँगे बहुत ही आसान तरीके से। तो ये मैंने कुर्ते का गला आगे वाला तैयार कर लिया है फ्रेंड्स पहले ही। अगर इसको भी मैं आपको वीडियो में दिखाती तो काफ़ी लंबा वीडियो हो जाता फ्रेंड्स। तो आगे का गला मैंने तैयार कर लिया है और मैं आपको इसका नाप तोल बता देती हूँ। चौड़ाई रखी थी मैंने इसकी तीन इंच और इसकी गहराई रखी है फ्रेंड्स साढ़े सात इंच, क्योंकि सात और साढ़े सात से कम गले को नहीं लेना, नहीं तो हमारे सिर में वो नहीं आ पाएगा। आपको करीब साढ़े सात इंच आगे का गला लेना ही है, क्योंकि पीछे इसके गले में कोई गहराई नहीं होती है तो इसलिए आपको आगे का गला जो बड़ा रखना पड़ेगा। अब ये हमारा पीछे वाला जो हिस्सा है, इसमें मैं आपको बता देती हूँ कितना गला चौड़ा और कितनी आपको इसकी गहराई लेनी है। तो चौड़ाई इसकी तीन इंच है जितनी इसकी आगे वाले की थी, और गहराई हमने इसकी एक इंच ली है और इसकी हमने कटिंग कर देनी है इस तरीके से। ये देखिएगा, पीछे का गला हमें एक इंच ही रखना है, उससे ज़्यादा नहीं रखना। तो ये पीछे के गले की कटिंग हो गई है। अब आगे वाले कुर्ते के परत को लेंगे हम, ये देखिएगा, और इसको इस तरीके से अच्छे से सेट करके रखना है और इसके जो शोल्डर हैं इनको जोड़ लेना है। इस तरीके से रखेंगे, इस पर हमें डबल सिलाई लगा करके इन्हें हम जोड़ देंगे अच्छे तरीके से। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमने इनमें सिलाई लगा दिया और ये जुड़ चुके हैं। ये देखिएगा, कुछ इस तरीके से हमने इनको जोड़ दिया है। ये अब इसे हम इस तरीके से बीच बीच सेंटर में से इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे डबल करके। ये देखिएगा, ऐसे करके इसको अच्छे से सेट कर लेना है। ये देखिएगा, कॉलर के लिए हमें इसमें निशान लगाना है। तो यहाँ से देखिए आगे वाले गले में हम लेंगे दो इंच, जितना में हमारा कॉलर आएगा ना तो हम दो इंच तक कॉलर लगाएँगे हमें आगे वाले परत में। डेढ़ इंच भी लगा सकते हो आप इसमें, या सवा दो भी लगा सकते हो, दो भी पौने दो भी लगा सकते हो। तो मैंने दो इंच लिया है आगे से। अब पीछे वाले परत से इसको नापेंगे यहाँ तक तो हमारा बैठ रहा है छः इंच। टोटल इसको नापेंगे तो टोटल हमारा बारह इंच बैठेगा जो कॉलर होगा हमारा। तो मैं एक बार आपको नाप के दिखा देती हूँ। यहाँ पे ये देखिएगा, इस तरीके से यहाँ से नापते हुए इस निशान से और इस वाले निशान तक इसको, तो ये हमारा बारह इंच बैठ रहा है फ्रेंड्स। ये देखिएगा, बारह इंच पर ये हमारा निशान आ गया है। अब हमें बारह इंच की लंबाई की ही बुकरम कटिंग करनी है कॉलर बनाने के लिए। तो इसमें थोड़ा सा आधे इंच आपको एक्स्ट्रा ले लेना है, क्योंकि कटिंग में भी निकाल देते हैं बुकरम को। और चौड़ाई रखनी है हमको एक इंच, सिर्फ एक इंच चौड़ाई का ही हम कॉलर बनाएँगे। आपको थोड़ी सी ज़्यादा रखनी है कॉलर की चौड़ाई तो आप थोड़ी फालतू भी रख सकते हो, लेकिन एक इंच काफ़ी होती है। तो ये मैंने साढ़े बारह इंच की ले ली है, क्योंकि थोड़ा सा इसे आगे से हम कटिंग करके निकाल देंगे तो पूरा बारह इंच हमारा ये बुकरम बैठ जाएगा। तो इसको मैंने डबल फोल्ड कर लिया और इसको थोड़ा सा शेप दे देना है गुलाई का। ऊपर से जैसे हमारा कॉलर होता है ना, तो उसको इस तरीके से कटिंग करके हमने गुलाई का ये देखिएगा शेप दे देना है इसको।
इस तरीके से। तो ये हमने शेप दे दिया है ऐसे कटिंग करके और अब हम कपड़ा ले लेंगे। तो कपड़े के ऊपर इसको बुकरम को रखना है और निशान लगा लेना है। तो आधे इंच हमको बुकरम से नीचे की तरफ़ और ऊपर की तरफ़ आधे आधे इंच थोड़ा सा हमने कपड़े को एक्स्ट्रा ले लेना है। जितना बुकरम है इतना ही नहीं लेना, उससे हमें एक इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेना है। तो मैंने पट्टी कटिंग कर ली है इस तरीके से, अब एक पट्टी को और कटिंग करना है। तो इससे दूसरी वाली पट्टी जो आप कटिंग करेंगे, आप उसे भी थोड़ी सी एक्स्ट्रा लेकर ही चलिएगा। इस तरीके से ये देखिएगा, मैंने उसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा ले लिया या फिर आप इसी के बराबर की ले सकते हो। तो दो पट्टियों को कट किया जाता है, ये देखिएगा, इस तरीके से मैंने दो पट्टियों को कट किया है। अब ये जो हमारी बुकरम है, इसके ऊपर रखेंगे हम। इस तरीके से अच्छे से इसको सेट करके रखना है, जो भी ज़्यादा हमें एक्स्ट्रा लग रहा है कपड़ा लंबाई का, उसे कटिंग करके अलग निकाल देंगे। अब इसे हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे इसके ऊपर। फोल्ड करके मैंने सिलाई लगा दी है, ये देखिएगा, एक कपड़े को इसमें मैंने जोड़ दिया है। पहले एक को ही जोड़ना है, ये ध्यान रखिएगा। अब इस जुड़े हुए बुकरम को इसके ऊपर रख देना है, ये दूसरा वाला जो कपड़ा है। इस तरीके से इसके ऊपर रखते हुए और ये जो हमारी सिलाई वाला हिस्सा नीचे की तरफ़ आएगा, ये देखिए, जहाँ हमें मार्जिन छोड़ना है, नीचे की तरफ़ जो कपड़ा छोड़ना है ना वो वो सिलाई वाला हिस्सा आएगा। अब यहाँ से हम सिलाई लगाएँगे। बिल्कुल बुकरम की किनारी किनारी पर सिलाई लगानी है, यहाँ से यहाँ तक, इस कोने तक। इस तरीके से नीचे को आधा इंच हमें मार्जिन छोड़ते हुए, क्योंकि ये हमारा गले में जुड़ेगा ना, इसलिए नीचे मार्जिन छोड़ना है। और बाकी में हमें सिलाई लगा लेनी है। ये मैंने सिलाई लगा दी है, ये देखिएगा इस तरीके से। और ये इसके जो कोने हैं, इनकी अब हम कटिंग कर देंगे। थोड़ा सा एक्स्ट्रा मार्जिन लग रहा है ऊपर की तरफ़ सिलाई में, तो उसे निकाल दीजिए कटिंग करके। ये देखिएगा अच्छे तरीके से। तो मैंने इसको कटिंग करके निकाल दिया, जो भी मार्जिन एक्स्ट्रा था। अब इसे हम सीधा कर लेंगे इस तरीके से। इसको अच्छे तरीके से सीधा कर लेना है। ये देखिए, आप चाहो तो इसे सीधा करके एक बार प्रेस कर लीजिए तो अच्छे से फिनिशिंग आ जाएगी इसमें बहुत ही अच्छी तरीके से। लेकिन मैंने इसको सीधा करके इसके ऊपर बस सिलाई लगा लेनी है आधे पैर की। ये देखिएगा किनारी किनारी पर हम सिलाई लगा लेंगे, जिससे कि हमारा कपड़ा अच्छे से सेट हो जाएगा। तो ये मैंने सिलाई लगा दिया, ये देखिएगा, ये देखिए। तो अभी हमारा कॉलर बिल्कुल तैयार हो गया है जुड़ने के लिए। बिल्कुल इसकी लंबाई चौड़ाई आप पूरे तरीके से नाप लीजिए एक बार। तो ये मेरी बराबर है। अब हम ये कुर्ते को लेंगे। अब कुर्ते को अच्छे से इसके गले को सेट करके रखेंगे। तो बुकरम वाला जो हमारा गला है कॉलर, इसको हम इस तरीके से डबल फोल्ड कर लेंगे। और ये जो हमारा कुर्ता है इसके बीच सेंटर में भी एक निशान लगाएँगे गले में पीछे की तरफ, और कॉलर में भी बीच सेंटर में एक निशान लगा लेंगे। ये देखिएगा इस तरीके से, जैसे कि आप देख पा रहे हो। और निशान से निशान को मिला करके इसमें हमें गले में जोड़ना है। मार्जिन जो भी हमने रखा था ना एक्स्ट्रा, उसी को जोड़ना है इस तरीके से। जोड़ते हुए इस साइड को ले जाएँगे, यहाँ तक सिलाई लगानी है और इस वाले सेंटर से हमें सिलाई लगाते हुए इस वाले निशान तक सिलाई लगानी है। तो हमारा कॉलर छोटा बड़ा नहीं बैठेगा, एकदम बराबर बैठेगा। तो आप बीच में से ही सिलाई लगाइएगा, आपको बहुत आसानी होगी कॉलर जोड़ने में।
तो मैं आपको एक चीज़ और दिखा देती हूँ कि आपको जितना भी मार्जिन लेना है ना, उसके लिए आप पहले निशान लगा लीजिए। जो भी आपका मार्जिन था ना, उस पर निशान लगा लेंगे ना तो आपको जोड़ने में आसानी रहेगी। आपको ये नहीं लगेगा कि हमारा मार्जिन कम जा रहा है, ज़्यादा जा रहा है, बिल्कुल निशान पर आप सिलाई लगाएँगे तो बराबर आपका मार्जिन सिलाई में आएगा। अब इसे मैं आपको एक तरफ़ से जोड़ के दिखा देती हूँ। ये देखिएगा, इसे जोड़ेंगे और ये जो एक हिस्से को हम ऐसे उठाते हुए सिलाई लगाएँगे, क्योंकि ये इसमें जोड़ना जाए, इसको जोड़ना नहीं है दूसरे वाले हिस्से को। अब ये जो भी हमने निशान लगाया, बिल्कुल इसी के ऊपर हमें सिलाई लगानी है तो हमारी एकदम सीधी सिलाई आएगी। पहले आप इसी तरीके से जितना मार्जिन था उसमें इतने में निशान लगा करके सिलाई लगाइए तो एकदम परफेक्ट आपकी सिलाई आएगी। अब इस निशान तक हमें इसको जोड़ देना है कॉलर को। इस ऊपर वाले हिस्से को हटाते हुए ऐसे इसमें सिलाई लगाते हुए आएँगे हम, ये देखिएगा। बिल्कुल बराबर बैठा है, कोई कम ज़्यादा नहीं बैठा, हमारा कॉलर एकदम से बराबर है। तो इसी तरीके से बिल्कुल आप ये छोटी छोटी सी चीज़ों को देख करके कॉलर बनाएँगे तो आप पहली बार में कॉलर फिनिशिंग से जोड़ पाएँगे बहुत अच्छे तरीके से। तो ये देखिएगा बिल्कुल निशान पर हमारा कॉलर आ गया है, ये देख सकते हो आप, बहुत ही अच्छे तरीके से हमारा कॉलर जुड़ गया। अब ये जो हमारा मार्जिन था, इसको इसके अंदर दबाना होता है इस तरीके से, अंदर इसके अंदर दबा करके इसके ऊपर एक सिलाई आएगी, तो वो हम लास्ट में सिलाई लगाएँगे जब हमारे इधर का भी कॉलर जुड़ जाएगा। अब इस तरफ़ से भी हम इसे ऐसे ही जोड़ेंगे, इस मार्जिन से सिलाई लगाते हुए यहाँ से और निशान तक उधर भी हम सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिएगा मैंने सिलाई दोनों तरफ़ लगा दिया है। अब इस सारे मार्जिन को इसको इसके अंदर दबाते हुए ये देखिएगा इस तरीके से ये अंदर को मार्जिन चला जाएगा। बहुत ही फिनिशिंग के साथ इसके ऊपर आप आप आराम से सिलाई लगा पाओगे। ये देखिएगा मैं पूरे में सिलाई लगा करके अब आपको दिखा देती हूँ, उसके बाद आपको दिखाती हूँ। पूरे में सिलाई लगा लेती हूँ मैं। तो यहाँ पर ये देखिएगा फ्रेंड्स मैंने सिलाई लगा दी है, तो मार्जिन अंदर चला गया और कितनी फिनिशिंग के साथ हमारा कॉलर जुड़ गया है। जो भी इधर उधर को धागे हैं उनको आप फिनिशिंग से कटिंग कर लीजिए। ये देखिएगा तो कितना आसान था इस कॉलर कॉलर को जोड़ना फ्रेंड्स, कितने सिंपल तरीके से हमारा कॉलर जुड़ गया है। और फ्रेंड्स ये गर्म सूट है तो इसमें कॉलर ही ज़्यादा बेस्ट रहता है, तो इसलिए मैंने इसमें कॉलर लगा के आपको दिखा दिया। और सर्दियों में आप गर्म सूट सिलेंगे तो आप इस तरीके से कॉलर लगा सकते हो फ्रेंड्स। तो ये हमारा कॉलर हो गया है बिल्कुल तैयार। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये ज़रूर समझ में आया हो, क्योंकि मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से कॉलर लगाना बताया है। ये देखिएगा कितना सिंपल है कॉलर को जोड़ना और कितनी फिनिशिंग से ये जुड़ गया है, ये देखिएगा। तो आप एक बार में ही ये कॉलर जोड़ सकते हो अगर आप इसको ध्यान से देखे हुए वीडियो को। तो फ्रेंड्स आपको भी कॉलर जोड़ना, हाफ कॉलर जोड़ना आसानी से आ जाएगा। तो इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो कुर्ते को किस तरीके से सिला जाता है आप मेरे चैनल पर वो भी देख सकते हो, और कटिंग वाली वीडियो भी मैंने चैनल पर डाली हुई है, आप उसे भी देख सकते हो फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब।